आशुतोष गोवारेकर की विवादित फिल्म पानीपत पर मध्यप्रदेश में बैन लगाया जा सकता है MPK जनसंपर्क मंत्री पीशी शर्मा का कहना है कि उनकी सरकार जाट समाज की भावनाओं का सम्मान करती है और पानीपत फिल्म पर जल्द कानूनी सला लेकर कोई बड़ा एक्शन लेगी पानीपत फिल्म की कहानी दर्शकों को खूब पसंद आ रही है आजुन कपूर और किर्थी सैनें स्टार फिल्म की कहानी एतिहा से घटना पर अधारित है इसे लिए रिलीज होते ही फिल्म के साथ विवाद भी जुड़ गया है फिल्म में महराजा सुरजमल को माराथा पेश्वा सदाशिव राओ से समवाद के दोरान इमाद को दिल्ली का वजीर बनाने वो आगरा का किला उन्हें सौपे जाने की मांग करते दिखाया गया है इसी पर पेश्वा सदाशिव राओ अपनी आपत्ती जताते हैं सुरजमल भी एहमर्शा अबडाली के खिलाफ युद में माराथाओं का साथ देने से इनकार कर देता है जाट समाच फिल्म के डारेक्टर आशुतोष गुवारेकर पर सुरजमल के गलत चितरन का आरोप लगाते हुए फिल्म का विरोत कर रहा है राजिस्थान में फिल्म के विरोत को लेकर प्रदर्शन जारी है जिसकी आग अब MP में भी दिखाई देने लगी है और सरकार इस पर कानूनी राय ले रही है लेकिन प्रदेश में फिल्म का प्रदर्शन जारी है अब जो भी कानूनी कारवाई होगी मुख्यमती जी के संग्यान में वह होगा गौर्टलब है कि राजिस्थान में पानिपत को लेकर बहुत बड़ा प्रदर्शन हुआ जिसमें कई सिनमा घरों को तोड़ भी दिया गया हर्याना और वेस्टन यूपी में भी आंदोलंग चलाया जा रहा है MP सरकार पानिपत पर हो रहे विवात के कारण इस मामले पर कड़ी नजर रखी हुई है Bureau Report India First News खबरों में बने रहने के लिए बैल आइकन दबाईए और इंडिया First News को सब्सक्राइब पीछे और हमारी एप्लिकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी करें 55 साल में तुछ जो नहीं कर पाए पहले उसका जवाब दो हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री पांच मिनट भी अपने पबलिक रिलेशन्स को अपने पियार को छोड़ नहीं सकते